तो दोस्तों battle through the heavens आप लोग तकरीबन पाँच सालों से देख रहे हैं और आप लोगों ने ये शब्द बार बार सुना होगा जिसका नाम है Dou Qi. किसी का Dou Qi फ्लक्चुएट हो रहा है तो वो लेवल अप होने वाला है, किसी का Dou Qi कम हो गया, किसी का Dou Qi एग्जॉस्ट हो गया, किसी का Dou Qi ही खत्म हो गया, किसी का Dou Qi तो आइस है, फायर है, वाटर है, विंड है, बहुत चीज़। लेकिन क्या आप लोगों ने कभी गौर किया कि आखिर ये जो Dou Qi है है क्या? तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आखिर ये Dou Qi है क्या और battle through the heavens में ये क्या मायने रखता है। कुछ ज़्यादा डिटेल्स नहीं है Dou Qi के बारे में, क्योंकि दोंगहुआ नॉवेल्स और हमारे मानवास के अंदर में भी इसके कुछ ज़्यादा डेफिनेशन दिया नहीं गया है। तो बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Dou Qi के बारे में हम लोग के सीजन के स्टार्टिंग में बताया गया था, लेकिन सब लोगों ने ना उसको इग्नोर किया होगा, क्योंकि उस टाइम पे जल्दी से जल्दी सब कोई जानना चाहते थे कि आखिर स्टोरी में हो क्या रहा है, जिस वजह से वो लोग उतना ध्यान नहीं दिए होंगे उस पर। अगर मैं Dou Qi को बताऊँ किसी एक डेफिनेशन में, तो Dou Qi किसी का स्पिरिट पावर या फिर कॉम्बैट पावर्स को हम लोग बोल सकते हैं। उसके अंदर जो एनर्जीज या फिर पावर्स होती है उनको हम लोग Dou Qi बुलाते थे Dou Qi कॉन्टिनेंट के अंदर। तो Dou Qi कॉन्टिनेंट के अंदर में Dou Qi का इस्तेमाल करना ना धीरे धीरे कॉमन होने लगा। battle through the heavens का जैसे हम लोग का सीजन स्टार्ट हुआ, उससे पहले Dou Qi जो था वो काफ़ी रेयर था और कल्टीवेशन तो और भी ज़्यादा रेयर। लेकिन जब battle through the heavens का सीजन स्टार्ट हुआ, उस दौरान Dou Qi जो था Dou Qi कॉन्टिनेंट के ऊपर में काफ़ी ज़्यादा कॉमन हो गया और छोटे से बड़े कामों के लिए सब कोई Dou Qi का इस्तेमाल करने लगे, जिस वजह से जो चीज़ कॉमन हो जाता है सब कोई चाहते कि उसका बेस्ट वर्जन उनके पास हो। तो सब कोई अपने बेस्ट वर्जन यानी कि Dou Qi के बेस्ट वर्जन को लाने के लिए कल्टीवेशन नाम की चीज़ को स्टार्ट कर दिए कि वो लोग धीरे धीरे Dou Qi को कल्टीवेट करेंगे और भी पावरफुल बनेंगे और भी बेस्ट बनाएंगे ताकि वो बाकी लोगों से आगे रहे। और ऐसा करते करते उन लोगों ने कल्टीवेशन को लाइन में ला दिया। उसके बाद Dou Qi की जो कल्टीवेशन थी वो टोटल चार क्लासेस में भाग हो गई। सबसे पहले हम लोगों का था हुआंग, उसके बाद था शुआन, उसके बाद था डी और उसके बाद था हम लोगों का तियान। और फिर ये जो चार क्लासेस थे उन चार क्लासेस में भी तीन भाग हुआ, जो कि था हम लोग का पहला बिगिनर, उसके बाद था मीडियम, उसके बाद हाई। और जैसे ही वो लोग हायर रैंक पे पहुंच जाते थे उसके बाद वो लोग एक स्प्लिट से दूसरे स्प्लिट के अंदर जा सकते हैं, यानी कि किसी ने अगर हुआंग के हायर रैंक को पार कर लिया तो उसके बाद वो लोग सीधा जुआन में एंटर कर सकते हैं। और ऐसे करते करते उन्होंने कल्टीवेशन को आगे बढ़ाया। और जब कल्टीवेशन लाइन में आ गई तो इंसान तो इंसान ही रहेंगे। अब कल्टीवेशन में भी उन लोगों को आगे बढ़ाना था, जिस वजह से उन्होंने टेक्निक्स को लाइन में ला दिया। अब वो टेक्निक्स बेसिकली ये थी कि जिसको वो लोग कॉम्बैट्स में यूज़ करते थे या फिर अपनी Dou Qi को और भी पावरफुल बनाने के लिए। और ये जो चारों स्प्लिट्स थी हमारी Dou Qi कल्टीवेशन की, इसके पास भी अपनी अपनी टेक्निक्स थी, जिस वजह से अगर कोई समझ लो कि वन क्लास में है तो वो चाहे तो तियान क्लास की टेक्निक्स को मास्टर कर सकता है, लेकिन उसकी इनर पावर यानी कि जो Dou Qi पावर है वो तो कम ही है। जिस वजह से अगर किसी ने जुआन क्लास की मीडियम या फिर हायर टेक्निक्स को भी मास्टर किया, वो ईजिली हुआंग क्लास की तियान टेक्निक्स को भी हरा सकता है। और थोड़ा Dou Qi को कल्टीवेट करने के लिए और फिर पावरफुल बनाने के लिए बेसिकली दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट्स लगती है, एक तुम्हारी फिजिकल स्टेट की और दूसरी मेंटल स्टेट की। जिस वजह से आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि कल्टीवेट करते दौरान सब कोई फाइटिंग स्किल्स को मास्टर करते हैं, साथ ही साथ मेडिटेशन भी काफ़ी देर तक करते हैं। और हमारा लौंडा भी तो वही करता है ना आखिरकार। तो इस वीडियो में बस इतनी जानकारी रही। अगर आप लोग इस वीडियो के ऊपर मैं तीस लाइक्स का टारगेट को पूरा कर देते हैं तो मैं अगली वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा कि आखिर Dou Qi मेथड और Dou Qi टेक्निक्स के बीच में क्या डिफरेंस है। तो अगर आप लोगों को जानना है तो जल्दी से जल्दी टारगेट को पूरा कीजिए और मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।